Hello friends, plants and pets lover में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो मेरा प्लांट है वो है एलोवेरा प्लांट। इसको कैसे केयर करनी है, क्या फर्टिलाइज़र देना है और क्या इसके फ़ायदे हैं, इसी के बारे में मैं आज फ्रेंड्स बताऊंगी कि ये प्लांट हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, एलोवेरा का प्लांट अगर आप गार्डनिंग करते हैं और नहीं भी करते हैं तो भी आपके पास ये प्लांट होना चाहिए, क्योंकि वास्तु की दृष्टि से भी ये प्लांट हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको लगाने से घर में हैप्पीनेस, प्रॉस्पेरिटी सब कुछ मिलता है आपको। घर से नेगेटिविटी भी चली जाती है और पॉजिटिविटी आती है। मतलब वास्तु की दृष्टि से ये बहुत ही शुभ प्लांट है और इसमें कहते हैं कि इसको लगाने से घर में लक्ष्मी भी वास करने लगती है। तो इसको ज़रूर लगाइए, अगर आप वास्तु थोड़ा सा भी मानते हैं तो ये प्लांट आप ज़रूर लगाइए। अब बात करूंगी फ्रेंड्स एलोवेरा के हमारे लिए फ़ायदे क्या हैं। फ्रेंड्स, ये हमारे हेयर केयर के लिए यूज़ होता है, स्किन केयर के लिए भी यूज़ होता है और ये कई बीमारियों में भी फ़ायदा करता है। आजकल तो मार्केट में इसके जूस भी मिलते हैं फ्रेंड्स, इसको Dhritkumari भी कहा जाता है। तो आपको कई कंपनी के एलोवेरा जूस मिलेंगे, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो ये हमारे लिए कई बीमारियों में फ़ायदा करता है। अगर आप डायबिटिक हैं तो उसको ठीक करता है, इम्यूनिटी कम है तो इम्यूनिटी बूस्ट करता है और हेयर केयर और स्किन केयर मैंने बताया फ्रेंड्स। और ये जोड़ों के दर्द में भी बहुत ही रामबाण इलाज है इसका, अगर आपको अर्थराइटिस है तो। तो ये इसके बहुत फ़ायदे हैं। और फ्रेंड्स, इसमें क्या-क्या पाया जाता है, इसमें friends calcium, copper, sodium, magnesium, potassium, selenium, manganese और जिंक। इसके अलावा अमीनो एसिड्स हैं इसमें और विटामिन है इसमें सी, ई, बी नाइन और बी ट्वेल्व, मतलब बी कॉम्प्लेक्स का भी बहुत अच्छा सोर्स है ये। तो इसको घर में ज़रूर लगाना चाहिए आपको। और अब बात करती हूँ फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र क्या देना है। अगर आपको अपना प्लांट की पत्तियाँ मोटी करनी है, बहुत ही ज़्यादा पल्प, पल्पी हो, होता है इनमें फ्रेंड्स, तो अगर ज़्यादा मोटी मोटी पत्तियाँ चाहिए तो फर्टिलाइज़र देना है इसमें। और ये फ्रेंड्स प्रोपगेशन की बात करूँ तो ये बहुत इजी प्रोपगेशन है इसका। ये मल्टीप्लाई करना बहुत ही इजी होता है। ऐसे छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स निकलते हैं तो इनसे ही आप दूसरे प्लांट्स बना सकते हैं। ये देखिए मैंने इधर निकाल करके कई सारे प्लांट्स लगाए हैं इसमें से निकाल करके, और ये अच्छे से चल भी पड़े हैं, ग्रो बहुत जल्दी हो जाता है। हार्डी प्लांट है एक तरह से ये। आप छोटा सा पप एक कहीं से निकाल करके लाएंगे किसी के यहाँ से, उसी से ही जब वो बड़ा हो जाएगा तो चारों तरफ छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स उसमें से निकल पड़ेंगे। ये देखिए मेरा भी बहुत सारा भर गया था प्लांट, इसमें से मैंने कई सारे बेबी प्लांट्स निकाले हैं, तभी इतनी जगह इसमें दिख रही है आपको। पॉट साइज अगर आप बात करो तो फ्रेंड इसका पॉट थोड़ा चौड़े मुंह वाला रखना चाहिए, ऊपर से चौड़ा मुंह हो, तभी आप इसमें लगाएंगे तो बहुत सारे जल्दी प्लांट भरेंगे। और ये देखिए मैंने यहाँ से कट कर करके काफ़ी यूज़ किया है। मैं इसका फर्टिलाइज़र भी बनाती हूँ प्लांट्स के लिए, फर्टिलाइज़र बहुत ही बेस्ट रहता है।
और ये हमारे प्लांट का इम्यूनिटी बूस्टर है। आप ये फर्टिलाइज़र बनाकर ज़रूर अपने प्लांट्स में यूज़ कीजिए, बहुत ही बेस्ट रहता है। मैंने वीडियो में कई बार शेयर किया है। इसका फर्टिलाइज़र बनाइए और अपने प्लांट्स में दीजिए। ये एक रूटिंग हार्मोन का काम भी करता है। अगर आपको कोई कटिंग लगानी है तो इसमें डिप करिए इसके पल्प में और लगा दीजिए, हंड्रेड परसेंट आपकी कटिंग चलेगी। तो इतने फ़ायदे हैं कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं फ्रेंड्स इसके। अब इसमें फर्टिलाइज़र क्या देना है, मैं आज इसमें दे रही हूँ वर्मी कंपोस्ट और थोड़ी नीम खली ली है और ये मैंने नीम के पत्ते पीस कर रखे हुए हैं ऐसे, तो ये भी आप रख सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा काम करता है फंगिसाइड का, कोई कीड़े चींटियाँ नहीं होंगी हमारे प्लांट में। तो ये तीनों चीज़ मिला करके मैं दूंगी। इसके बाद दो फर्टिलाइज़र और आपको बताऊंगी कि इसमें क्या देना है और मैंने क्या दिया है। तो ये देखिए, इनको तीनों को मिलाकर आप दो महीने में भी इतना इतना फर्टिलाइज़र इसमें देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बढ़ता रहेगा प्लांट। और हार्डी प्लांट है, ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बस पानी की वाटरिंग इसमें बहुत ही कम करना है। ज़्यादा पानी देंगे तो इसकी रूट्स ख़राब होने लगती हैं और ये गलने लगता है नीचे से, इसलिए पानी बहुत ही कम दीजिए। सूखा भले ही रह जाए लेकिन पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा इसकी मिट्टी हर टाइम गीली नहीं रहनी चाहिए। तो देखिए, अब मैं इसमें ये चारों तरफ से फर्टिलाइज़र वर्मी कंपोस्ट दे रही हूँ। वर्मी कंपोस्ट इसकी ग्रोथ करेगा अच्छे से क्योंकि उसमें एनपीके की अच्छी मात्रा है और नीम खली इसमें फंगस कीड़े भी नहीं होने देगी। अब यह है दूसरा फर्टिलाइज़र, ये कैल्शियम का सोर्स है और ये है एग शेल्स। अगर आप अंडे, आपके यहाँ अंडे खाए जाते हैं तो ये छिलके फेंके मत, इनको आप धोकर सुखाइए और फिर ग्राइंड करके या कूट करके इनको बारीक चूरा बना लीजिए। उसके बाद अपने प्लांट्स में इसको दीजिए। कैल्शियम का रिच सोर्स है ये, आप ज़रूर यूज़ कीजिए, छिलके फेंकिए मत। और अपने प्लांट में, किसी भी प्लांट में दे सकते हैं, मोगरा के लिए भी बेस्ट है। कैल्शियम जिस भी प्लांट को ज़्यादा चाहिए होता है तो ये ज़रूर दीजिए, इससे हमारी स्टेम मजबूत होगी और पत्तियां भी मोटी-मोटी निकल कर आएंगी। तो ये देखिए, मैंने तीन चार चम्मच इसमें दे दी हैं चारों तरफ से। और कोशिश कीजिए फ्रेंड्स कि आप बारीक चूरा बनाकर डालिए, मोटे छिलके डालने से कोई भी फ़ायदा नहीं होगा, वो ऐसे के ऐसे ही पड़े रहेंगे। तो मैंने भी थोड़े ये ग्राइंड किए थे। और फ्रेंड्स, अगर आप एग नहीं खाए जाते आपके यहाँ तो फिर ये है चौक, ये भी पाउडर बनाकर डालिए। ऐसे मत दबाइए इसमें कि आप जैसे कोई कहता है कि फ्रेंड्स इसमें दबा दीजिए वन वन पीस करके, उससे कुछ भी नहीं होगा। मैंने देखा है दबाकर वो जो का तो ही पड़ा रहता है। तो इसलिए कोशिश कीजिए उसका भी चूरा बनाकर पीस कर ही डालिए, एक चम्मच या हाफ चम्मच। अब यह है तीसरा फर्टिलाइज़र, ये बनाना पील है। ये मैंने ड्राई करके रखे हुए हैं, सुखा करके छोटे-छोटे पीसेस में कट करके रखे हुए हैं। और चाहे तो आप इसको ग्राइंड कर लीजिए, चूरा बिल्कुल बना लीजिए, फिर दीजिए प्लांट में। बहुत ही जल्दी आपके प्लांट ग्रोथ करेंगे और बहुत जल्दी बढ़ेंगे।
फ्रेंड्स, इसमें भी बहुत अच्छी मात्रा में पोटेशियम, फास्फोरस का रिच सोर्स है और इसमें कैल्शियम के साथ साथ और सारे बहुत सारे विटामिन्स हैं, तो ये भी अपने प्लांट में दीजिए। इसका फर्टिलाइज़र बहुत ही बेस्ट होता है, आपका प्लांट दिन दुनी रात चौगुनी बढ़ेगा और एकदम से बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ होगी इस फर्टिलाइज़र से। इसको पंद्रह दिन में यूज़ कर सकते हैं, लिक्विड बनाकर भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे प्लांट की एकदम मोटी मोटी पत्तियां हैं और इनको मैंने कट कर करके यूज़ भी किया हुआ है। देखिए यहाँ से मैंने कट किया था, इसको मैं इसका इंटेक भी करती हूँ, इसको इसका पल्प निकाल करके। अगर आप इसको खाते हैं फ्रेंड्स तो फिर आप एक घंटे के लिए ऐसे छोड़ दीजिए, जो पीला भाग है वो निकल जाएगा, तभी आप इसको इंटेक करिए। तो फ्रेंड्स यही थी कुछ जानकारी जो मैंने आपको दी है फ्रेंड्स। और अब मैं इसमें पानी दे दूंगी। पानी देना ज़रूरी है क्योंकि हमने ड्राई फर्टिलाइज़र दिया है। तो फ्रेंड्स यही है बस आज की वीडियो। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank.